कुछ राजनीतिक मेहमान भी हमारे साथ इस चर्चा में जुड़े हुए हैं। तारुफ मैं आपको करा दूं, धनंजय गिरी जी हमारे साथ bjp से जुड़ गए हैं, कांग्रेस से हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं, आपको बता दें कि इस वक्त आप देख रहे हैं सैफ खान जी को, और समाजवादी पार्टी से हमारे साथ है कीर्ति निधि पांडे जी। कुछ ही देर में अभिषेक झा भी हमारे साथ जुड़ेंगे जेडीयू से, और प्रोफेसर सतीश प्रकाश बीएसपी से हमारे साथ जुड़ेंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। लेकिन मैं समझना चाहूंगी राजीव, पहले आपसे, हमने देखा है हर चुनाव में दलितों को साधने की जो कोशिश है वो तो हर सियासी दल करता ही रहता है, लेकिन पिछले चुनाव में जिस तरह से हम देख रहे हैं, चाहे 2014 की बात करें या 2019 की, जिस तरह से दलितों का एक बड़ा वर्ग bjp के साथ गया है, अब उसमें जो सेंध लगाने की कोशिश कांग्रेस की तरफ से हो रही है, खासतौर से कर्नाटक या हिमाचल में सफलता के बाद, ये जो दलित प्लान है ये कितना सक्सेसफुल उनके लिए होता साबित हो रहा है, और उसमें मुख्य रूप से mallikarjun kharge को मुख्य चेहरे के तौर पर आगे रखना, क्या ये सिर्फ कांग्रेस या पूरे इस विपक्षी गठबंधन के लिए तुरुप का इक्का साबित होगा?
देखिए पूजा, <clears throat> mallikarjun kharge कांग्रेस के तीसरे दलित नेता हैं जो कि उनके राष्ट्रीय प्रमुख के तौर पर काम कर रहे हैं। mallikarjun kharge की अपनी एक इमेज है, बहुत उनकी बहुत सारी खूबियां हैं, जिसमें यह भी है कि वो दक्षिण से आने के बावजूद अच्छी हिंदी बोलते हैं। इसके अलावा वो संसदीय और सड़क दोनों की राजनीति को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं और कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष उनके बने 10 महीने हुए हैं। अगर उसके बाद के जो चुनाव हुए हैं उसमें कांग्रेस का प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा है, चूंकि कर्नाटक उनका गृह प्रदेश रहा है और वहां पर जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी ने जीत हासिल की है, बहुत लोग ये मानते हैं कि mallikarjun kharge को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाना बहुत बड़ा कांग्रेस का इस जीत के पीछे जो हाथ है वो खड़गे का, कांग्रेस का ये फैसला भी है। जहां तक दलित वोटों की बात है, पूरे देश में दलित वोटों की आबादी इतनी ज्यादा है, अगर आप देखें तो ज्यादातर राज्यों में 20 से 25 या 27-30 फीसदी तक दलित वोट आपको देश के अलग-अलग सूबों में दिखाई पड़ेंगे। तो ये तो दलित वोट बैंक देश का सबसे बड़ा वोट बैंक माना ही जाता है, लेकिन इसके साथ दिक्कत क्या है कि वो स्कैटर्ड है, अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग नेताओं के साथ जुड़ा हुआ है और उसमें उत्तर भारत में सबसे सबसे ज़्यादा बीएसपी के साथ पिछले 3 दशकों में दलित वोटर जुड़े रहे, जबकि अलग-अलग जगहों पर वैसे तो मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी बीएसपी ने सेंधमारी करने में कामयाबी पाई थी, लेकिन दक्षिण के राज्यों में कांग्रेस पार्टी ने उन पर ज़्यादातर अगर आप देखें तो कांग्रेस का ठीक-ठाक हिसाब किताब रहा है। अगर आप ये भी देखें कि इमरजेंसी के दिनों में जब कांग्रेस का सबसे बुरा दिन था, तब सबसे जो लाज बचाने का काम कांग्रेस का किया था आपातकाल के बाद 1980 के चुनाव में इंदिरा गांधी का, तो वो दक्षिण सतहत्तर में भी तो दक्षिण ने वो साथ दिया था। कांग्रेस पार्टी दक्षिण के पाँच छह राज्यों में बहुत अच्छी स्थिति में रहती है और मुझे लगता है कि 2024 में भी रहेगी। जहाँ तक mallikarjun kharge को इंडिया का चेहरा बनाने का ये कहना अभी जल्दबाजी होगी। अगर उनकी मेरिट्स है तो उनकी डीमेरिट्स भी है। डीमेरिट्स ये है कि mallikarjun kharge को हम आप आज भले दलित नेता के तौर पर चर्चा कर रहे हैं, लेकिन अगर तीन चार छः आठ महीने पीछे जाएंगे तो देश के अधिकांश लोगों को ये पता नहीं था कि mallikarjun kharge दलित नेता हैं जब तक वो कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने थे।
हम्म।
पहली बात ज़्यादातर लोगों को। दूसरी बात ये कि उनकी उम्र 80 के आसपास है और इस समय जिस तरह की देश में राजनीति चल रही है उसमें तिहत्तर साल के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, अस्सी साल के mallikarjun kharge को चेहरा बनाने के लिए विपक्षी दल के लोग किस तरह से तैयार होंगे। उनके पक्ष में जो सबसे मजबूत स्थिति है वो ये कि आज तक देश में दलित को एक बार जगजीवन राम जी का था, लेकिन वो दूसरे मामलों से नहीं आगे आ पाए। आज तक देश को दलित चेहरे को देश ने कभी भी प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार नहीं बनाया है। अगर ऐसा होता है तो क्या ये विपक्ष का मास्टर स्ट्रोक हो सकता है? क्योंकि देश में जैसा मैंने आपको बताया कि आबादी सबसे ज़्यादा दलितों की, एस सी एस टीज़ की है, तो इस ये स्थिति आ, क्या आ सकती है और कांग्रेस पार्टी या विपक्षी दल के गठबंधन इस तरह के तैयार हो सकते हैं? अभी ये कहना बहुत जल्दबाजी होगी। इतना जरूर है कि तीसरी जो बैठक इकतीस अगस्त और एक सितंबर को हो रही है, उसमें जो रोड मैप, जो रूट मैप 2024 का तय होना है, उसमें ये माना जा रहा है कि कन्वेनर, लोगो, नारा, ये सब चीज़ें तय होंगी। मुझे नहीं लगता कि अभी इतनी जल्दी आ, किसी चेहरे को आगे करके इंडिया आपस में ही घमासान करना चाहेगा।